कि मुझार शुरू करें हैं हौले से अपने आखे बंद करने हैं आराम से बैठ जाए है गहरी सांस लें और दिरे दिरे सांस छोड़े शनै शनै सांस लें और सारी चिंताए तनाव छोड़ें सांस लें उच्साह आनन्द सांस छोड़ें सारा दनाव छोड़ें सांस लें ताज़गी मजबूती सांस छोड़ें सारी खमजोड़ें चिंताएं सब फार चहरे पर बढ़िया मुस्कान हिर्दय आनन्दत साहित हिर्दय और संकल्प लें प्रति दिन योग अभ्यास से मेरा शरीर बिल्कुल स्वस्त मन सयमित और नत्ती हो रही है दोनों हाथों को जोड़ें रख करें पामिंग करके पलके के प्रिपाख ठीक है हाथों की मदद से एक ही स्थान पर खड़े हो जाते हैं वाकिंग से शुरूर देरे देरे जागिंग और अप अपने आपको एक्टिवेट एडियां कुल हो के पास वाले जागिंग गुटने चाती के पास वाली जागिंग डागिंग आवियोगा विँ्थियोड टीजियोड स्यावबी画 आविशक्वूघुosब एगूदध श्लोडाँ और अब अल्टरनेटिव टूटर्च वेरी गुट देरे से वापस अब लेफ राइट जुखना अब लेफ राइट जुखना कर देरे से वापस अब लेफ राइट जुखना ब्लेफे लेफe वापस अब लेताँ गुमना। वापस अबैतना उतना वापस देरे से वापस दोनो हाथ इंटर्लोक करकर एक बार उपर उठाएं स्ट्रेच खीचे रिलाक्स अब और शोल्डर रोटेशन दोनों हाथ के उंगलिया कंदे पर एक शोल्डर रोटेशन स्टार्ट करें और अब उल्टा कोनिया एक साथ आएगी छाती को पूरा खोलना है रिलाक्स दोनों हाथ कमर पर और अब गर्दन को रोटेशन गर्दन आगे जुकाएं लेफ्ट पीछे राइट आगे उल्टा एक और बार लेफ्ट पीछे राइट आगे राइट पीछे लेफ्ट आगे दीद से गर्दन मध्या और अब हम सूर्य नमस्कार के लिए तैयार होड़ें नमस्कार मध्रा टॉप अफ दे मैट शुरू करते हैं हिर्दाई से जुड़ जाएं सास लें दोनों हात उपर पीछे जुग जाएं सास छोड़ें आगे सास लें राइट पैर पीछे रोकें लेफ्ट भी छोड़ें गुटने चाती ठोड़ी जमीन पे लें बुजंग आसन छोड़ें परवत आसन लें राइट पैर दोनों हातों के बीछ छोड़ें लेफ्ट पैर भी आगे लें पीछे जुग जाएं छोड़ें नमश्कार वेरे गट लें पीछे दो छोड़ें आगे तीन ले लेफ्ट चार रोकें राइट पांच छोड़े गुटने चाती ठोड़े जमीन पर छे ले बुजंग साथ छोड़े परवत आठ ले लेफ्ट नौ छोड़े राइट दस ले पीछे ग्यारा छोड़े रिलाक्स नमशकार बहतरीन ले पीछे दो छोड़े आगे तीन ले राइट चार रोकें लेफ्ट पांच छोड़े गुटने चाती ठोड़ी जमीन पर छे ले बुजंग साथ छोड़े परवत आठ ले राइट पैर दोने हातों के बीच नौँ छोड़े लेफ्ट भी आगे दस ले पीछे ग्याराव छोड़े नमशकार ले पीछे दो छोड़े आगे तीन ले लेफ्ट पीछे चार रोके राइट पांच छोड़े गुटने चाती ठोड़े जमीन पर छे ले बुजंग साथ छोड़े परवत आँच ले लेफ्ट नौँ छोड़े राइट भी आगे दस ले पीछे ग्यारा छोड़े नमशकार वेरी गुट वन्ड़फल ले पीछे दो छोड़े आगे दी ले राइट पीछे चात रोके लेफ्ट भी पांच छोड़े अश्ठाग नमसकार छे ले बुजंग आसन साथ छोड़े परवग्दासन आट ले राइट पैर आजे नौँ छोड़े लेफ्ट भी दस ले पीछे ज्यारा छोड़े नमसकार पैतरीन ले पीछे दो छोड़े आगे तीन ले ले लेफ्ट पीछे चार रोके राइट पांच छोड़े अश्ठाग छे ले बुजंग आग साथ छोड़े परवग्दासन आट ले लेफ्ट नौँ छोड़े राइट दस ले पीछे ग्यारा लमसकार पैतरीन जोने ठकान महसूस हो रही है कुछन आश्ठाग आराम कर सकते हैं विश्राम कर सकते हैं फिर वापस जुड़ सकते हैं शुरू करते हैं सांस ले पीछे दो छोड़े आगे तीन ले राइट चार रोके लेफ्ट पांच छोड़े जमीन ले पीछे दो छोड़े आगे तीन ले ले लेफ्ट चार रोके राइट पांच छोड़े अश्ठांग छे ले भुजंग साथ छोड़े परवत आठ ले ले लेफ्ट आगे नो छोड़े राइट वी दस ले पीछे ग्यारा छोड़े नमश्वार वैतरीन वंड़फल ले पीछे दो छोड़े आगे तीन ले राइट चार रोपे लफ्ट पांच छोड़े अश्ठांग छे ले भुजंग साथ छोड़े परवत आठ ले राइट नो छोड़े लफ्ट दस ले पीछे ग्यारा छोड़े नमश्वार ले पीछे दो छोड़े आगे तीन ले लेफ्ट चार रोपे राइट पांच छोड़े अश्ठांग छे ले भुजंग साथ छोड़े परवत आठ ले लेफ्ट नो छोड़े राइट दस ले पीछे ग्यारा नमश्वार चेहरे पर बढ़े आमस्वारान बहतरी ले पीछे दो छोड़े आगे तीन ले राइट चार रोपे लेफ्ट भी पांच छोड़े छे अश्ठांग ले भुजंग साथ छोड़े परवत आठ ले राइट नो छोड़े लेफ्ट दस ले पीछे ग्यारा छोड़े दमश्वारान बहतरी बंडफल आखरी बारवा सैकल सेशान कासन के साथ करेंगे ले पीछे दो कुछ देर गुटने न मोड़े कुल है आगे च्छाती खुली सर को पीछे पूरा दिराए नहीं पहतरी अब आगे जुग जाएं स्वेशन प्रक्रिया जारी लेफ्ट पैर पीछे उल्हे नीचे च्छाती खोले उपर देखें शरी पड़िया वार्मप लेफ्ट शर्कुलेशन राट वीचे स्ट्रेंट मेल के लेफ्ट जार्मप अर अब सशाम का साथ च्छाति खोली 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 है relax yourself ती कास्तांग ती कास्तांग ने चाटी मातायमीन ती कास्तांग स्थीधूद, हर्मोनल बैलेंच, और अब भुजंगास, पिदेकानोसे दूद, चाती कुली आसन में कमफर्टेबल होने चाहिए पर्वतासन अंदर पुष्करेक अंदे एक परवज्य से दृड़ श्वशन परगार पर, पंदलियों, हम्स्रिंग परध्यान पीट हाथ अब चारोपे और सशाम कासे पर चारोपे अपके नाहिए झाल कासे अंदरी और सुष्करेक अंदराओरेक अंदरी खूचरेक अंदर्री खूजर्बल अंदर्ड़्यान ठीक है लेफ्ट पर दोनो हतों के बीच राइट पैर भी आगे आगे जुक जाएंगे और नमस्कार नमस्कार बहत्री हातों को रिलीज त्रिकोण आसन करते हैं दोनों पैर एक दूसरे से दूर लेफ्ट पैर के उंगले लेफ्ट साइड करीबन तीन फिट दूर दोनों हात बगल में कंदे तक सास लें और सास छोड़ते वे धीरे धीरे लेफ्ट साइड जुक जाएं और उप्पर राइट हात की तरफ आगे नहीं जुकना है लेफ्ट ना पीछे ना आगे लेफ्ट साइड जुके हैं हात सीथ में हो जो राइट हात है वो भी लेफ्ट हात की सीथ में हो सीधा करें हाँ कुल है हमारे पीछे नहीं जुके हूँ दीरे से वापस आएं और हातों को रिलीज पैर को रिलीज राइट पैर के उगले राइट साइड दुनों पैर फिर से एक दूसरे से दूर दूनों हाथ सांस लेते वे बगल में कन देता अब केवल राइट साइड जुकना है ना आगे ना पीछे राइट साइड जुके हैं जितना जुक सकते हो उतना और उपर लेफ्ट हाथ के दरब दे। बहुत बढ़िया दीरे दीरे वापस आएं हातों को रिलीज और पैर को रिलीज और अब हम शवासन में लेट जाएंगे अब हम शवासन में पूरे शरीर को ढिला छोड़ दें अब हम शवासन में पूरे शरीर को ढिला छोड़ दें पूरे शरीर बेहद आराम में अवस्था में जीरे जीरे पैरो क्यों मुझे है लाएं दोनों पैर एक साथ दोनों हाथ शरीर के बगल में कल बाले आशन का रिविजन करने जा रहे हैं एक और मुड़े और पेट के बल लेड जाएं कल धनुरासन कराता है उसका रिविजन करते हैं दोनों हाथ शरीर के बगल में हतेल्या नीचे की तरफ ठोड़ी जमिएं दोनों गुटनों को मुड़ें एंकल्स को पकड़ें चाहें तो गुटनों को एक दूसरे सहल का सदूर कर लें जो चाहते हैं माता जमीन पर रखना हो माता जमीन पर रख लें सांस छोड़ें और सांस लेते वे सर छाती जांग एक साथ उपर उठाएंगे पेट के बला जाएंगे शुरुआत में हम जूला भी जूल सकते हैं और जिससे सांस लेने में भी कमपर्ट आ जाता है आगे पीछे जूला पूर अश्रीर पेट के बले चाती खुली है पीट के लिए बढ़िया गरदन के लिए बढ़िया चहरे पर बढ़िया मुस्कान पांच चार तीन दो एक भैतरी तीरे तीरे निचे सांस छोड़ते बे फिर हाथ को रिली ठीक है एक और मुड़ेंगे और बैठ जाएंगे कर लेक और आसन करा था हमने पश्चि मुत्तान आसन दोनों पैर सामने पहला आएं अब शांस लेते वे दिरे दिरे दोनों हाथों को उपर उठाएं पीट सीधी और सांस छोड़ते वे नीचे कमर से आगे जुग जाएं पीट सीधी रखें इतना सरलो पैरों तक पैरों की उंगलियों को पकड़ लें गुठने तक जहां तक सरलो पैरों को अंगुटों को पकड़ ले अब जिनके लिए सरल हो कोनियों को भी जमीन पर रख सकते हैं सर को उठने पर ले जा सकते हैं हातों से पैर का अंगुटा पकड़ना है बहत्रीन जितनी देर अरामदा यखो उतनी ही देर करने हैं खीचातानी नहीं करने हैं सुशन ट्रक्रिया पर गौर पीट में खिचाब पूरे पीछे के शरीद में खिचाब बहत्रीन देरे से सांस लेते वे वापस आएंगे और हातों को रिटी अच्छा बजर आसन में बैठ जाएं एक गुटने को मोड़ें फिर दूस्टे गुटने को मोड़ें उस्ट आसन याद है गुटने के बल खड़े हो जाएं दोनों हाथ कमर पर पोनिया थोड़ी अंदर की तरफ लें और दीरे दीरे पीछे पुलहे आगे च्छाती खुली पुलहे आगे च्छाती खुली कोई डिसकंफर्ट जिसको है वो ना करे बैतरी पेट में बढ़िया खिचाओ च्छाती में फुला पन जिनके लिए सरले एक हाथ पैर पे फिर दूसरा आद भी पैर करेंगे पुलहे आगे च्छाती खुली दीडेसे वापस दीड़े वापस हाः और अर शशांकास्न अ हर अध शचांकास्न ते तिरे से वापस आए आज हम दो नए आशन सीखने जा रहे हैं पहले हम रेनु दीदी को आशन करते वे देखेंगे फिर हम आशन करेंगे तो रेनु दीदी पीट के बल लेट जाएए दोनों पर एक साथ दोनों हाद शरीष के लिए पहले देखना है फिर करना है आसन का नाम है सर्वांग आसन या इसको सरल करके हम विपरीत करनी करेंगे दोनों हाथ शरीर के बगल में इसमें आप अपनी शर्ट ठकिन कर सकते हैं दीरे दीरे पैरों पून बेड़े ग्री उपर उठाते हैं सांस लेते हुए और हाथों के मदद से हैं फिर कुल्भों को भी उपर उठाते हैं ये कुल्भों को उपर उठाया पैर हलके से पीछे जाते हैं दोनों हाथ खमर पर सपोर्ट के लिए पिर दीरे दीरे पैर को सीधा करते हैं अब जिन के लिए सरल है वो दीरे-दीरे अपने कंधे, कुलहे, पैर एक सीत में कर लेते हैं, जिससे ये सरवांगा आसन हो जाता है, और जिनके लिए पीट को पूरा सीधा करना मुश्किल है, कोई बात नहीं, वो कुलहों को थोड़ा कम उठाएं और पैर को उपर कर ले, तो विपरीत करने हो, पैर तो ये आसन है, अब इसमें वापिस कैसे आते हैं, दीरे-दीरे पैर को पीछे ले जाएं, और दीरे-दीरे अब कुलहों को जमीन पे लाएंगे, उक्तान पाद आसन में आगे सांस ले और सांस छोड़ते वे दीरे-दीरे लीचे, इसी के साथ एक और आसन है, वो हम इसके बाद करेंगे, तो ये सर्वांग आसन है, या विपरीत करने, आपके लिए सर्विल करने के लिए, जिनको भी हाट प्रॉब्लम्स होती है, या हाई ब्लेड प्रेशर भी होता है, तो सर नीचे पैर उपड़ नहीं करना चाहिए, किसी को कोई भी brain disorder है, या menstruation के समय भी यह आपको नहीं करना है, या कोई गर्दन में spondylitis हो, या पीट में strip disc हो, बहुत headache हो रहा हो, ठीक है, sinus, इनको नहीं करना है, हम शुरू करते हैं, दीर है, दीर है, दोनों लेट जाएं, दोनों हाथ शरीट के बगल में, हतेल लिया नीचे की तरफ, दोनों पैर एक साथ, सास लेते वे, पैरों को 90 डिगरी उपड़ उठाएं, अब हो सकता है, आप शुरुवात में खुल हो को उपड़ नहीं उठा सकते हैं, कोई बात नहीं, दीर है दीर है, जब आप प्रति दिन योग अभ्यास करेंगे, तो आप तयार हो जाएं, अब हातों की मदद से खुल हो को उपड़ उठाएं, दोनों हात, खमर पर पैर को सीधा करें, बहतरी, आज हम पचास सेकेंड से एक मिनट आसन में विश्राम करते हैं, किसी किसी को गर्दन के नीचे हलका से एक सपोर्ट की जर्रत हो सकती है, पैर को सीधा रखना मुश्किल हो सकता है, शुरुवात में गुटने भी मोड सकते हैं, यह आसन तो पूरे शरीर के सिस्टम सारे हर्मोनल बैलेंस पैदा करता है, पिच्वटरी ग्लैंड और थैरट ग्लैंड की फंक्शनिंग को बेटर करता है, पैरों से जमाखून नीचे आ जाता है, डाइफ्राम इसमें ग्रैविटी के उल्टा काम कर रहा है, तो डाइफ्राम मजबूत होता है, तो लंग कैपैसिटी बढ़ती है, इसको एंटी एजिंग आसन भी कहता है, तो कई परिशानियों में थाइरट की प्राब्लम हो, चाहे अस्तिमा हो, चाहे पाइल्ज हो, चाहे कफ़ोर्ड होता हो, चाहे डाइबेटीज हो, यह प्रड़क्टिव डिसाउड़िज, सब में यह मदद करता है, ठीक है, दीरे से पैर दीरे दीरे नीचे, पीछे, और फिर दीरे दीरे कुल्हों को जमीन पर लाएं, और नाइन्टी डिग्री आ जाएं, दीरे दीरे पैरों को भी नीचे ले आएं, अब जब भी हम, दीरे दीरे पैरों को नीचे ले आएं, अब जब भी हम यह विप्रीत करने या सर्वांग आसन करते हैं, तो गर्दन पर, क्योंकि जोर पड़ा होता है, तो हम इसका उल्टा मत से आसन भी करते हैं, तो आप एक बार मत से आसन देख लीजिए, दोनों पैर की, आलती-पालती मार सकते हैं, पदमासन बना सकते हैं, या दोनों पैरों को अगर डिसकमपर्ट है तो हम सामने भी रखते हैं, हाँ, ठीक है, फिर, जैसे रेनु दिदी पदमासन बना रही है, ठीक है, पदमासन में आ जाईए hara, राइट, हम एल्बोस की सपोर्ट से दीरे दीरे उपरी शरीर को उपर उठाते हैं और गर्दन को फिर पीछे छोड़ते हैं जो खोपड़ी के उपर का बाग है वो सर को जमीन पर छूता है और हातों को जो पैरों के अंगुटे हैं उनसे पकड़ लेते हैं कि अगर सरल है तो नहीं तो हम ऐसे भी रह सकते हैं और दीरे दीरे गर्दन वापस और उपरी शरीर को निचे लाते हैं पैरों को रिलीज करते हैं तो जब भी सरवांगासन करेंगे उसके बाद यह मत्स्यासन करेंगे और यहीं जिनको हाई ब्लेट प्रेशर है हाट डिसीज है मेंस्ट्रेशन है जब वह सरवांगासन नहीं कर ले तो मत्स्यासन भी नहीं करना है ठीक है तो आप चाहें तो पैरों को सीधा भी रख सकते हैं जिनके लिए पालती बनाने सर ले पालती बना ले और जिनके लिए पदमासन सर ले वह पदमासन में आ जाए अब कोन्यों की मदद से उपरी शरीर को उपर उठाएं और सर को पीछे गर्दन को पीछे टिला चुँए गर्दन को ज्यादा खीचे नहीं जल्दी जल्दी नहीं करना है जो सर का पीछे यह ब्रह्मरंद्र वाला बागे वह आप जमीन पर टच कर सकते हैं छाती को खुलेपन पर द्यान गैरी सांस लें यह भी फायले में खुचाव के कारण थैरओंड के लिए बढ़िया है खुलेपन के का अस्तमा के लिए बढ़िया है आतों के लिए बढ़िया है पाइल्ट前 पीछे दर्ध में यह सर्वाइकल के लिए भी बढ़िया है ठीक, दीरे से उपर आएं, उपरी शरीर, और उपरी शरीर नीचे, और फिर पैरों को रिलीज, हाथों को रिलीज, ठीक, शवासन में लेड जाएं, पूरे शरीर को शवासन में धीला छोड़ दें, स्वशन प्रक्डिया पर गौर् पूर गौर्टधaje कर दो दे एंचे धया कर में लेड़ाएं, जो एंचे नीज, एंगे येला होड़ देंके और प्लाएं, रौर में लेड़ा,ोर फिलीज, डिलीज, आव्रमें इंचे, और श नेचे, वासनए ंएं, वेज़ साह पहां हो भ कर रहां पूरा शरीर बेहत आराम में होता जा रहा है झाला स्भाओ कर दाला आराम में होता है जी रहे हैं इसे पैरों क्यों उग्लियों को हिलाएं दोनों पैर एक साथ दोनों हाथों को सर के पीछे इंटरलॉक करें और स्ट्रेच रिलाक्स राइट गुटने को मुड़े लेफ्ट और मुड़े और हाथों की मदद से बैठ जाएं पीट सी दी कि शाति कुली आज हम चाल मिनिट पर हमरी करेंगे गही सांस लेनी है और फिर जितनी देर आराम से हो सके ब्रह्मरी वाली अवाज तो दीर किस्वाचन लें आर ब्रह्मरी प्रह्मरी देर ब्रह्मरी झाल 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 वे झाल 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 प्रामरी का प्रभाव महसूस करें झाल झाल धीरे से दोनों हातों को जोड़ें प्रदय में शुक्रिया भाव प्रदया झाल इस विश्वास को द्रड़ करें प्रति दिन योग अभ्यास से शरेश अफ़्ड आब ये थे आप्रोर्णी प्रगति और जीवन का मकसद पूरा करने की और में आगे बढ़ रहा है इस पाव में तीरे से दोनों हाथों को रफ करें पामी करके पल के जब चपा करें शुक्रिया तो आज हमको दस दिन शिवर के हो गए है अगर हम प्रते दिन योग अभ्यास की आदत को डाल देंगे तो हम दिरे दिरे मन हमारा सयमित होता जाएगा साधिना से शरीर स्वस्थ होता जाएगा और हम जो योग का मकसद है उसको भी पूरा कर पाएंगे योग का मकसद है योग पर ज़रूरी क्या है निरंतर दीर्ग काल तक दिर्ड विश्वास के साथ तो अगर हम अभ्यास कर रहे है तो निरंतर करना है उसको केवल अभी अभी नहीं हर दिन करना है बिना किसी इंटरॉप्शन के लंबे समय तक करना है और दिर्ड विश्वास के साथ करना है तो पतंजली कहते हैं हमारे चित्तिकी वृत्यों का निरोध हो जाएगा चिक है यानि अमारा मन सयमित हो जाएगा चिक है शुक्रिया यहाँ जाएगा